दोस्तों, आज बताऊंगा आपको कि आखिर हमारा facebook account कैसे हैक हो जाता है। कहने का मतलब कि आखिर हमारा जो facebook account हम यूज करते हैं वो किस, किसी दूसरे के हाथ में कैसे चला जाता है, कोई हैकर उसको कैसे हैक कर लेता है। कुछ तरीके हैं जिसके द्वारा जो है hackers हमारे facebook account को हैक कर लेते हैं। अगर आप इन तरीकों के बारे में जान जाओगे तो डेफिनेटली जो है आप अपने facebook account को हैक होने से जो है बचा सकते हो। तो लोगों को पता नहीं होता है इसके बारे में जानकारी, इसीलिए लोग अपना account जो है हैक करवा बैठते हैं। आइए थोड़ा हम लोग सीखते हैं कि भाई कैसे जो है इस हैक होता है और कैसे इससे बचा जा सकता है Facebook account. Facebook जो है दोस्तों कि बहुत ही फेमस सोशल मीडिया है और बहुत सारे लोग दुनिया भर में इसको यूज करते हैं। इसीलिए hackers का नंबर वन पसंद जो होता है facebook होता है, इसीलिए वो चाहते हैं कि आपके account को वो हैक कर ले। ठीक है, आपको अपने account को बचाना बहुत ही ज़रूरी है। कौन कौन से तरीके हैं जिससे hackers आपके account को हैक कर लेते हैं? सबसे पहला तरीका है फिशिंग। फिशिंग में क्या होता है कि जो हैकर होते हैं बिल्कुल facebook जैसा दिखने वाला एक वेबसाइट बना लेते हैं, जिसका होम पेज जो होता है बिल्कुल facebook की तरह दिखता है। ठीक है, उसके वेबसाइट में थोड़ा बहुत चेंजिंग कर दिया जाता है जो आपको समझ में नहीं आप, आता है, आप उसको देख नहीं पाते हो और आप आसानी से समझ लेते हो कि भाई ये facebook का ही पेज है। ईमेल के माध्यम से आपको लिंक भेज दिया जाता है, आपको facebook में लॉगिन करने के लिए बोला जाता है। आप जब उस लिंक को क्लिक करके उस वेबसाइट पर जाते हो ईमेल के माध्यम से या किसी दूसरे माध्यम से, तो आप देखते हो कि बिल्कुल facebook की तरह दिखने वाला पेज खुल जाता है। तो आपको बिल्कुल विश्वास नहीं होता है कि एक डुप्लीकेट पेज है facebook की तरह, केवल वो दिख रहा है। आप उसमें अपना आईडी और पासवर्ड डाल देते हो facebook का, जिससे कि वो आईडी पासवर्ड हैकर तक जो है पहुंच जाता है। उसके बाद वो आसानी से आपके facebook account को जो है हैक कर लेते हैं, समझे। तो फिशिंग से आपको बचने की ज़रूरत है। बहुत ध्यान रखिए कि किस पेज पर आप लॉगिन कर रहे हो। भी वेबसाइट में आप लॉगिन कर रहे हैं उसके वेबसाइट एड्रेस को जरूर देखिए, सौ बार देखिए कि भाई सही है वो या नहीं है। दूसरा जो तरीका होता है हैकिंग करने का, उसमें उसको जो हम लोग कहते हैं की लॉगिंग। बहुत सावधानी से hackers क्या करते हैं, आपके मोबाइल फ़ोन में या आपके कंप्यूटर लैपटॉप में की लॉगर जो होता है एक एप्लीकेशन या सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करवा देते हैं किसी लिंक के मदद से या किसी अपने चालाकी से। और जब की लॉगिंग एप्लीकेशन आपके मोबाइल में या कंप्यूटर में इंस्टॉल हो जाता है तो कंप्यूटर पर जो भी आप टाइप करते हो, या है वो कंप्यूटर पर या फिर मोबाइल फ़ोन पर भी आप टाइप करते हो, वो सारा इन्फॉर्मेशन जो है hackers के पास पहुंच जाता है। उसके बाद वो आसानी से आपके account को लॉगिन कर पाते हैं और हैक कर पाते हैं, या फिर आपके बैंक रिलेटेड इन्फॉर्मेशन को भी वो निकाल पाते हैं। क्योंकि आप अगर मोबाइल फ़ोन पर भी अपने इंटरनेट banking account या फिर क्रेडिट कार्ड इन्फॉर्मेशन वगैरह डालते हो तो वो सारा डिटेल उनके पास पहुंच जाता है उस की लॉगिंग सॉफ्टवेयर के माध्यम से, एप्लीकेशन के माध्यम से। तो बहुत ध्यान से याद रखिए कि आपके अपने।
मोबाइल फ़ोन या कंप्यूटर में कौन-कौन सा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल है, इसके बारे में आपको पूरा जानकारी वहाँ पर होना बहुत ज़रूरी है। ध्यान से इंस्टॉल किया कीजिए। तीसरा तरीका जो होता है facebook account को हैक करने का, वो होता है आपका स्टोर पासवर्ड। आपको पता है कि आप जब facebook में लॉगिन करते हो कंप्यूटर के माध्यम से या फिर अपने स्मार्टफोन के माध्यम से, तो उसमें एक आपको एक पासवर्ड को सेव करने का फीचर भी मिलता है, जिसमें आप लॉगिन करते हो तो नीचे ऑप्शन मिल जाता है क्या हम इस पासवर्ड को सेव कर सकते हैं। तो आपका जो ब्राउज़र है आपके facebook के पासवर्ड को और आईडी को जो है सेव कर लेता है, ठीक है, आसानी से, ताकि दूसरा बार आप लॉगिन करो तो आपको मैनुअली डालने का जरूरत नहीं पड़े, ऑटोमेटिक वो फिल हो जाए, ठीक है। तो इस तरह का पासवर्ड जो मैनेजर इसको कहा जाता है, जो कि आपके पासवर्ड को सेव कर लेता है गूगल क्रोम में या फिर किसी दूसरे एप्लीकेशन या सॉफ्टवेयर के माध्यम से, तो बहुत ही आसानी से कोई हैकर जो है आपके पासवर्ड मैनेजर को अगर हैक कर ले तो उसको आसानी से जो है आपके सारे आईडी और पासवर्ड उनको मिल जाते हैं। facebook से रिलेटेड हो या फिर जो भी उसके अंदर में पासवर्ड स्टोर होता है, आसानी से वो देख पाते हैं, यूज कर पाते हैं और उसके बाद आसानी से आपके facebook account को भी वो हैक कर लेते हैं। तो मैं रेकमेंड करूंगा कि इस तरह का फीचर्स को यूज ना करें, अपने पासवर्ड को ऑटोमेटिक सेव ना करें, ताकि आपको इस तरह का खतरा आपके पास ना उत्पन्न हो। उसके बाद जो चौथा तरीका है facebook को हैक करने का, वो है जिसको कहा जाता है साइट जैकिंग। मान लीजिए कोई पब्लिक नेटवर्क से आप इंटरनेट का यूज कर रहे हो, जैसे कि आप जाते हो ना इंटरनेट के लिए यूज करने के लिए रेलवे स्टेशन या एयरपोर्ट पर आपको फ्री वाईफाई मिल जाता है, तो उस तरह के फ्री वाईफाई को अगर यूज कर रहे हो और उससे आप अपने facebook में लॉगिन कर रहे हो या किसी दूसरे इंपॉर्टेंट साइट्स पर लॉगिन कर रहे हो, इंटरनेट banking account में लॉगिन कर रहे हो, तो उस कंडीशन में भी जो है आपका account हैक होने का बहुत ज़्यादा चांसेस बना रहता है, क्योंकि पब्लिक नेटवर्क जो है उतना ज़्यादा वो सिक्योर नहीं होता है, उसको फिर जो है कोई हैक कर सकता है और उस हैकिंग के माध्यम से आपके पर्सनल इन्फॉर्मेशन को चुराया जा सकता है, ठीक है। तो इसको एक तरह से सेशन जो है ना हाईजैकिंग भी जो है इसको कहा जाता है, तो या फिर इसको कुकी हाईजैकिंग भी आप कह सकते हो। तो इस तरह के पब्लिक नेटवर्क से आपको बचने की ज़रूरत है। अगर पब्लिक नेटवर्क यूज भी कर रहे हो तो कोई भी इस तरह का account आप यूज ना करें, लॉगिन ना करें जो कि आपका पर्सनल हो और बहुत ज़रूरी हो, सिक्योर हो, ठीक है। कोई साधारण सा काम करना हो तो कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अपने पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो है उस पर आप लॉगिन ना करें पब्लिक नेटवर्क जब आप यूज कर रहे हो तो। धन्यवाद दोस्तों।